हेलो नमस्कार आप सभी का स्वागत है केरियर पॉइंट क्लासिस के ऑनलाइन प्रेट फॉर्म पर आप सबके लिए आज एक इंपॉर्डेंट सेशन है किसी भी बंडे एक्जाम के लिए वो स्सी जीडी हो सकता है वो यूपी पैट हो सकता है एंटी पीसी ग्रूप डी जिसमें कहीं ने कहीं हमारे स्लेवस में साइंस आता है तो शामान विज्ञान के कुछ सेशन हमने आपको पढ़ा रखे हैं आईए उसी सेशन में या उसी सीरीज में हम एक आंगे का वीडियो लेक थे उनमें जो फ्लावर होता है जैसा कि आप थमनेल में फूल का चित्र भी देख रहे हैं तो हमको इस बात की जानगारी होनी चाहिए कि पौधे का एक महत्वपूर अंग है जिसका नाम फूल है बैसे तो हम जानते हैं और आप सब लोग भी जानते होंगे कि जड़ तना पती फूल फल ये वो इंपोर्टेंट पार्ट है किशी पौधे के और ये सारे के सारे पार्ट अगर किशी पौधे में होते हैं उसको हम पूड विक्षित पौधा कहते हैं तो आईए समझते हैं कि पौधे में जो फूल का क्या रोल है क्या इंपोर्टेंट रोल है उनके उपर चर्चा करते हैं और यहां से एक्जाम में कैसे कैसे सवाल बन सकते हैं तो एक छोड़ा सक सेशन है आप सबसे उमीर है कि आप नोट्स बनाईए और इसको एक बार जुड़िए हम लोगों से अगर चीजे पशंद ना है तो कमेंट में अच्छा बताईए और वागी वीडियो अगर आपको मिला है तो उसको शेर कर दीजे आए इस सेशन को शुरू करें इस सेशन में देखें हमने जैसा कि बहुत कम समय में जल्दी से बातें करनी है पौधे का एक important part है जिसका नाम flower है जिसको हम push या fool कहते हैं ये क्या है तो ये पौधे का महत्तपूर भाग है और इसको हम कहते हैं ये पौधे का जनन भाग है flower जो है पौधे का reproduction organ है इसका मतलब पौधा जो अपनी शंतान उत्पत्ती करता है पौधा अपने अंदर से जो नए पौधे को विकाश करने के लिए जो वीच का निर्माड करता है या वो सारी प्रक्रिया जिस part पर शुरू होती है उसी भाग का नाम flower वोले तो push है दूसरा कह रहा है कि फल का निर्माड अगर आप से कोई पूछे कि पौधे के अंदर फल का निर्माड किस part के अंदर होता है तो उसके लिए आवश्यक है पौधे में फल का निर्माड तभी होगा जब उस पौधे के पास एक महतपूर आरगन होगा जिसका नाम flower होता है, जिसका नाम kushp होता है तो पौधे का जनन भाग है, ढोले तो पौधे के अंदर जो reproduction प्रक्रिया है, वो कहां से शुरू होती है, flower से पौधे के part of full में ही वो महतपूरंग होते हैं जो कहीं न कहीं पौदे की जनन पिक्रिया में भाग लेते हैं और जनन पिक्रिया को हम इंगलिस में रेप्रड़क्शन कहते हैं और जब जनन पिक्रिया होती है उसके पड़ाम सरूफी फल का निर्माड होता है और फल का निर्माड जब होता है, उसी के अंदर एक बीज का निर्माड होता है, और उसी बीज से नया पौधा आता है, तो ये जो पूरी की पूरी प्रक्रिया है, इसकी सुरुआत फ्लावर से होती है, अगला important point कह रहा है, फूलों के अध्यन को क्या कहते है, विज्यान के वे कौन सी शाखा है, जिसके अंतरगात हम फूलों का अध्यन करते हैं, उसका नाम anthology होता है, तो तीन important part आप समझ लीजिए कि पूस्प क्या है, तो पूस्प पौधे का वह महत्तपूरंग है, जिसमें पौधे के अंदर जनन पक्रिया शुरू होती है, पूस्प वह पार पूस्प की सनरचना क्या है, तो अंगली स्लाइड में आप देखिए, मैंने लिखा है कि पूस्प की सनरचना या पूस्प की रचना, कैसे होती है, या मैं कहूं, structure of flower, फूल का क्या सनरचना होती है, तो जैसा कि एक चित्र यहां पर इसलिए लगाया है, जिससे आप चीज पढ़ दे रहा हूं, पहला पॉइंट यहां पर लिखा है पुस्पासन, दूसरा पॉइंट यहां पर लिखा है भाय दल्पुन जिसको कैलिक्स कहते हैं, तीसरा पार्ट यहां पर लिखा है दल्पुन जिसको कोरोला कहते हैं, चौथा पार्ट यहां पर लिखा है जिसको ह नीचे की निखे हैं दो से लेके पांच तक बने तो वहे दल्बुँच, कौरोला, पुमंग और जायांग, ये पौधे के फूल के मुख ऑरगन हैं, बने तो मुक्ः पार्ट हैं, इनको हम मुख अंग कहते हैं और ये जो लिखा है जिसका नाम पुस्पासन है ये पौधे के अंग के अंतरगत नहीं आता है तो आप से कोई सवाल कर दे कि पौधे का जो महत्वपूर अंग है जिसका नाम पुस्प है उसके कितने भाग होते हैं तो आप कहना पौधे के अंदर जो मुख भाग होते हैं उनकी शंख्या कितनी होती चार कोई पूछ दे कितनी होती है, बाहे दलपुंज होता है, दलपुंज होता है, पुमंग होता है, जायंग होता है, क्या होता है, इनके बारे में अभी बात करेंगे, लेकिन आप इतना समझ दीजी, आइए इस flower में हम समझने का प्यास करते हैं, तो एक important point आपको यहाँ पर clear हो कि नीचे की और यह जो डंटन जैसा है, इसको मैंने पत्ती की सनचना में पढ़ाया था, इस part का नाम ब्रंत होता है, ब्रंत, ठीक है, जिसमें कोई पत्ती जोड़ी होती है, या जिस साखा में, आपने देखा होगा, जब आप किशी को, बहुत सारे लोगों ने यह देखा होगा, मूवी बगारा में, कि जब गुलाब का फूल लेके, उसमें एक डंडी लगी होती है, और उस डंडी को पकड़ के ही, जब आप अपनी प्रेमिका या किशी के सामने, फ्यांश्यों के सामने, ऐसे गिफ्ट दिया जाता है, घुटनों पे बल बैठ के, तो अब जो पकड़ते हैं, उसी को हम क्या कहते हैं, ब्रंत, जैसा कि इस फ्लावर में दिख रहा है, नीचे की और जो है, इसको क्या कहते हैं, ब्रंत, इसमें आप देखिए, यहां पर जो यह structure है, यह, इतना पार्ड, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, यह जो मैंने, गुलाबी कल पुषपासन, जिसके उपर स्थित होती है, उसी को हम बेटा क्या कहते हैं, पुषपासन, तो यह जो नीचे की और है, यह डेंटल की समान, यह है, इसको हम ब्रंत कहते हैं, और अगर इसमें हम बात करें, इसको क्या कहते हैं, तो इसको हम पुषपासन कहते हैं, यह दोनों इस पुस्प में आप देख पा रहे होंगे ये जो ग्रीन कलर की पटी इधर की और आपको देख रही है यहाँ पर आपको जो ये ग्रीन कलर की पटी दिख रही है ये वाली जो पती दिख रही है ऐसे ही आपने कभी गुलाब की पती को देखा हो गुलाब की कली को देखा हो तो red color का, white color का, yellow color का, orange color का गुलाब होता है, लेकिन उसकी कली अवस्था में आप देखेंगे, उसके उपर हरे रंग की कुछ पत्यां उसको cover किये होती है, और जो हरे रंग की पत्यां होती हैं, उन्हीं को हम बाहे दलपुंज कहते हैं, तो आपके पेपर में सवाल आ जाएगा कि बाहे दलपुंच का काम क्या होता है तो हम कह सकते हैं कि जब फूल कली अवस्था में होता है तो कली अवस्था में पुस्ब की रच्छा करने का काम कौन करता है तो फूल की जो सुरुवात की अवस्था है जिसको हम कली अवस्था कहते हैं उसको रच्छा करने का काम कौन करता है बाहे दलपुंच और बाहे दलपुंच मोश्टली पोधों में कैसे रंके होते हैं तो बाहे दलपुंच कैसे होते हैं हरे रंके होते हैं तो हरे रंगी बे पत्तियां जो पुस्प के नीचे की और होती है, पुस्पासन के ऊपर की और होती है, उन्हीं को वाहे दलपुंज कहते हैं, या मैं कहूं, एक कली आप देखना, कली के वाहर की और जो हरे पत्तियों से कली धकी हुई होती है, उन्हीं को हम वाहे कहते हैं यह क्या करती है कली अवस्था में पुष्प की सुरच्छा प्रदान करती है और यह किस रंग की होती है हरे रंग की होती है तो यहां इस चीज को आप नोट करना है इस चीज को आप देख लेना ठीक है आईए आंगे की और पढ़ते हैं और आप थोड़ा और समझने का प्रयास करें पुस्प का अंगला पार्ट है जिसका नाम लिखा है दलपुझ पुस्प का अंगला पार्ट लिखा है जिसका नाम लिखा है दलपुझ दलपुझ क्या होता है जिसको हम कोरोला कहते हैं पुधे के अंदर जो ये रंगीन पतिया है ये आप जो देख पा रहे ये जो रंगीन कलर की पत्या है इन्ही को बिटा क्या कहा जाता है दलपुझ कहा जाता है दलपुझ तो अगर आप से पूछे दलपुझ क्या है तो पुस्प का जो रंगीन भाग होता है पुस्प का जो फूल का जो रंगीन भाग होता है पुस्प का जो रंगीन भाग होता ह उन्हीं को हम क्या कहते हैं दलपुंच कहते हैं उन्हीं को क्या कहते हैं दलपुंच यही जो दलपुंच है आपने पुस्प में देखा होगा फूल में देखा होगा जैसे गुलाब के फूल में आप देखिए कई गुलाबी कलर की या पिंक कलर की बहुत सारी पत्तियां होती तो जो रंगीन भाग होता है उसी का नाम दलपुंज होता है इसका पड़ा इंपोर्टेंट रोल होता है ज़रा ध्यान से सुनिए ये जो दलपुंज है इसका अगर कोई आपसे कार्व पूछते तो ध्यान से सुनना लिखना है आपको आपनी काफी में नोट कर लेना पराग परागड क्या होता है तो अगर मैं बात करूँ परागड क्या होता है तो परागड का मतलब है यह एक प्रक्रिया है जिसके परडान सरूप ही पौधे के अंदर पौधे के अंदर जनन प्रक्रिया शुरू होती है परागड क्या होता है उसमें बात में बात करेंगे लेकिन परागड मुश्चली पौधों के फूलों में परागड कीटों के दोरा होता है जो बिविन परकार के कीट फूलों की तरफ आकरशित होते हैं उनके आकरशड का कारण होता है फूल की पत्तियों के अलग-अलग परकार के रंग तो पौधों का फूल में वह पार्ट जो रंगीन होता है उन्हीं को हम दलपुंज कहते हैं और इनका काम होता है कि परागड के लिए कीटों का आकरशड और important रूफ से आप याद रखिए कि इनमें से एक पत्ती को पीटल कहा जाता है इनमें से total की total अगर मैं बात करूँ तो total की total बात करूँ तो इनको दलपुंज जिसको कोरोला कहते हैं लेकिन एक पत्ती को निकाले तो उसको पीटल कहते हैं तो ये वाला पार्ट जो है रंगीन पार्ट जो है इसको हम दलपुंज कहते हैं तो ये तो important पार्ट हमने पढ़ लिए यह वह है दलपुंज था और यह सीधा कीटों वा आकर्शन काही के लिए परागड के लिए अब हम समझने का प्रयास करते हैं इसी फूल में हम समझने का प्रयास करते हैं कि पुमंग क्या होता है आप देख पा रहे होंगे कि इसमें ये वाला जो पार्ट है जिस पर ये लगा है ये वाले जो आपको पार्ट आप दिख रहे होंगे अगर मैं इसको ब्लैक करता हूँ तब आप समझ पाएंगे यह वाला जो पार्ट है यहां पे आप देखिए यह पार्ट है यह जो पार्ट आप देख पा रहे हैं आपने गुडहेल का फूल देखा होगा गुडहेल के फूल में किनारे नीचे तो हरी कि यह होता है उपर रंगीन पत्तियां होते हुटें बीच में आपने करने से प्रकार के कड़ होते हैं जिनका नाम पराग कड़ होता है और यही पराग कड़ पौधे के अंदर मेल ओर्गन से निकलने वाली जो चीज है उसका नाम पराग करड़ होता है और पराग कड़ किसमें पाया जाता है पुमंग में पाया तो पौधे के फूल में इसके तीन पार्ट है उपर बर्तिकाग कहते हैं बीश में बर्तिकाग होता है और यहां वाला हिस्सा अंडाश होता है यह जो पार्ट मैं एलो कलर से कर रहा हूँ यह वाला पार्ट ही पौधे के फूल के अंदर मादा भाग है और इसी का नाम जायांग होता है तो मादा पुस्प पुस्प प्ले रोल करता था ये मैंने आपको बताने का प्यास किया तो हरे रंगी पत्तियों को हम बाहिदल पुस्प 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 पुस् दो important चीजों के रोल देखेंगे, एक पुमंग और दूसरा आपका क्या होगा, जायांग, मैं आपको important रूप से बता दूँ कि ऐसे पोधे, ऐसे पुस्प, जिनके अंदर ये सभी पार्ट होते हैं, इन्ही को हम पूर्ड पुस्प कहते हैं, इन्ही को हम क्या कहते हैं, पूर पूर्ड पुस्प कहते हैं, और जो पूर्ड विक्सित फूल होता है, उसमें आप ध्यान रखेंगे, ये सारी की सारी चीजें पाई जाएंगी, तो हमने इस स्लाइड में पढ़ने का प्यास किया, पुस्प की सनरचना, पेपर में सवाल बन सकता है, कीटों को आकरफेड क क्या होता, आप कहिए धेंगे जायंग, आइए पुमंग और जायंग को और समझ लेते हैं, अंगली स्लाइड में हम देखते हैं, हमने आपर सीधि स्लाइड ही बनाई है, और इसमें यहीं लिखा है, की बताइकि की पूस्प का नरभाग क्या है, तो आप कहेंगे पूस्प पुस्प का नर्भाग जिसको हम पुमंग कहते हैं, एंडरोश्यम इसको अंग्रेजी में कहते हैं, पुस्प के नर्भाग के तीन पार्ट होते हैं, एक का नाम पुंकेशर, दूसरा का नाम पराग कोर्स, और तीसरा का नाम पराग कर, मैं समझाता हूँ, जैसे मैंने अभी आप ऐसे समझेए, अभी मैंने एक फूल, मैं यहाँ पर ऐसे देखिए, मैंने यह बना दिया, एक फूल का यह पुसपासन है, इसके उपर अगर मैं देखूँ, एक सन्नचना बनाता हूँ, हलका चित्र जिसको आप समझने का प्रयास करना, इस पुसपासन के उपर एक, यह ह निकले हूँ है, पुमंग, अगर आप इस चित्र को देखें, तो ऐसे समझने का प्रयास करें, तो फूल के अंदर जो रेसे जैसी सन्नचना निकली होती है, उनके बीच में एक मोटी सी सन्नचना होती है, जो मोटी सी सन्नचना है वो तो मैंने यह बनाया और जो रेसी सन्न तो इस पुस्प में आप ध्यान से देखिए, मैं इसको थोड़ा भाइट करता हूँ, इस पुस्प में ये वाला जो पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है, ये ही वाला पार्ट जो है, आप समझेए, ये ही वाला पार्ट को हम पुमंग कह रहे हैं, ये ही जो पार्ट है, ये ह बिटा क्या होता है नर भाग होता है ठीक है तो ये पुस्प का नर भाग है और इसके तीन पार्ट होते है एक का नाम पुंकेशर एक का नाम पराग कोस और एक का नाम पराग कड तो ध्यान से देखिए फूल का हो है पार्ट जो यहां से लेके यहां तक यह वाला जो हिस्सा ह ये वाला जो हिस्सा है बिल्कुल यहां से यहां तक की जो पार्ट है इसी का नाम अगर कोई पूंच है तो क्या नाम होता है पूंकेशर इस भाग को हम क्या कहते हैं पूंकेशर वह तंतु है जो फूल को पराग कोस से जोड़ता है फूल के अनभाग को पराग कोस से जोड़ काम यह जो आपको ऐसी संचना दिख रही है दागा नुमा तंत नुमा संचना दिख रही है इसी को पूंकेशर कहते हैं और इस पूंकेशर यह सभी यह वाला हिस्सा पूंकेशर यह वाला हिस्सा पूंकेशर इस पूंकेशर के ऊपर जो यह मैंने आबरड जैसा बनाया है इस इसी का नाम पराग कोश होता है इसी का नाम क्या होता पराग कोश पराग का मतलब वह कड़ जैसे आप ध्यान से देखिए human body में जब reproduction होता है तो मनुष्य मानब male organ से sperm निकलते हैं लेकिन जब plant में reproduction होता है तो male organ में sperm की जगा पराग कड होते हैं और पराग कड जहां रखे होते हैं उस part का नाम पराग कोश होता है कोश का मतलब जहां कोई चीज संग रहे है इस कोश में क्या चीज संग रहे है उसका नाम पराग है ठीक है और इसी के उपर अब ध्यान से देखना इसी के उपर जो छोटे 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 ऐसे पार्ट इस पराग कोश के उपर होते हैं इन ही का नाम इन जो पार्ट है यही मेन आरगन है इनका नाम पराग कड होता है क्या होता है पराग कड तो ध्यान से देखिए ये वाले हिस्से को पुंकेशर कहा इस वाले हिस्से को पराग कोस कहा और इसके उपर जो ये दाने जैसी ग्रेनुल जैसी या छोटे-छोटे पार्ट जैसी शंदचना है इनी का नाम पराग कड़ है और इन तीनों पार्ट को जोड़ दिया जाए तो इस पार्ट का नाम पुमंग है इस part का नाम पुमंग है reproduction की प्रक्रिया में भाग कौन लेता है तो reproduction की प्रक्रिया में भाग लेने वाला जो male organ, male part है जिसका नाम पराग कड़ है और इन तीनों को जोड़ देंगे तो क्या कहलाएगा पुमंग तो जब पौधे के अंदर reproduction होता है तो उसमें जरूरत किसी पड़ती है पराग कड़ की तो ये आप मुझे लगता है आप इस part को समझ पाए होंगे तो ये पौधे का नर भाग है जिसको हम क्या कहते हैं पुमंग तो ये पौधे का नर भाग है पुमंग के तीन पाट थे यहां भी अगर हम बात करें तो इसके भी तीन पाट है एक जिसका नाम बरतिकाग्र होता है एक जिसका नाम बरतिका होता है और एक जिसका नाम अंडाशे होता है आईए फिर एक छोड़ा सा चित बनाके हम समझने का प्रयाश करते हैं और यहां भी देख लीजे बस इन चीज को समझ गए तो कल की क्लास में आपको आशानी होगी यह तो हमने आपको बता दिया यह तो होता है ब्रंत ठीक है यह हो गया आपका ब्रंत इसके उपर यह हमने पुस्पकार बना दिया पुस्पासन ऐसे एक संदचना यह डंठल है इसके उपर इसके उपर एक पार्ट होता है जो मैंने थोड़ी दिर पहले भी बनाया था ये जो पार्ट है ये जो मोटी जैसी सनचना आपको मिलेगी किसी flower में बीच में उसी को कहते हैं जायांग मैंने इधर आपको जो अभी यहाँ पर यह सनचना बताई थी ये तो आपके पुमंग थे ये नरभाग था इसको तो पढ़ चुके अब बात करते हैं इस वाले पार्ट की इस वाले पार्ट में जो ये वाला portion है ये जो मैं green color से कर रहा हूँ इसी पार्ट का नाम जायांग है इसके भी तीन खंड होते हैं तो जरा इसको समझने का प्रयास करो जो ये उपर जैसी सनचना है ये सनचना है इसी को हम वर्तिकाग्र कहते हैं इसका काम क्या है अभी बताते हैं और ये जो बीच वाला हिस्सा है ये वाला हिस्सा जो है बीच वाला इसको हम वर्तिका कहते हैं और ये जो सनचना ये जो गोल सनचना आपको दिख रही है इसी क ओवरी कहते हैं या बोले तो इसी को अंडाशे कहते हैं हमारी जरूरत कहा जरा ध्यान से देखिए ये बरतिकाग्र है ये बीच वाला पॉर्षन बरतिका है और ये नीचे वाला पॉर्षन अंडाशे है और ये जितना पॉर्षन ये दिख रहा है ये ही पॉर्षन जायंग है तो तीन पार्ट जयंग के होते हैं क्या होता है अब जड़ा देखना इस नर्भाग पुमंग के उपर मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था इस नर्भाग पुमंग के उपर बहुत सारे छोटे छोटे कड जिनको हमने कहा पराग कड जिनको हमने क्या कहा पराग कड य क्या कह सकते हैं अंडारू पॉधे के अंदर जब रॉप्रक्शन होगा तो ये नर्भाग परागकर और अंडारू का मिलना होगा तब ही जनन प्रिकिया संपन्न होगी, तो कीटों के दौरा, हवा के दौरा, पानी के दौरा, एक काम होता है, यहां से कोई एक परागकर यहां से जो यहां गया है इसी प्रक्रिया को हम परागड कहते हैं इसी प्रक्रिया को हम परागड कहते हैं तो कल की क्लास में हम आपको बताएंगे कि पराग कोस से पराग का उठकर जायंग के बरतिकागर पर पहुंचना परागड कहलाता है और यहां से जो पराग कड है निशेचन कहते हैं क्या कहते हैं निशेचन तो बड़ा ही important part है परागड और निशेचन इसके निशेचन की प्रक्रिया के बाद ही किसी भी पौधे के अंदर निर्मान शुरू हो जाता है फूल से किसका फल का तो important रूप से हम कल की class में देखेंगे कि क्या होता है परागड क क्या होता है निशेचन लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है और पूरी आशा है और आप ये लिख कर बताईए कमेंट में कि आज की class में जो हमने पोधे का महतुपूर पार्ट पड़ा है फूल बोले तो flower उसके बारे में थोड़ी समझ भिक्सित हुई होगी नर भाग कौन सा है मादा भाग कौन सा है दलपुंच का काम क्या है बाह दलपुंच का काम क्या है तो ये सारी चीज़ें के हैं और कल की class में हम बात करेंगे क्या होता है परागड क्या होता है निशेचन कैसे बनते हैं फल तो जुड़े रहिए केरे पॉइंट classes के साथ अगर आप पहली बा बाद आप